हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम पुष्कर और ये है Samsung Galaxy M34। आज के इस वीडियो में हम लोग Samsung Galaxy M34 या Samsung Galaxy F34 का first 20 basic but very important features and settings देखेंगे, जिनको अगर आप अपने Samsung Galaxy M34 या F34 में इंप्लीमेंट करते हैं तो आपका जो user experience है वो डेफिनेटली काफ़ी इंप्रूव हो जाएगा। स्टार्ट करते हैं। तो एक बार जब आपने Samsung M34 या F34 को सेटअप कर लेते हैं तो जो इंपॉर्टेंट features and settings है वो हम आपके साथ शेयर करें। उससे पहले जब आपने Samsung M34, F34 या Samsung के किसी भी फ़ोन को सेटअप कर रहे होंगे तो आपको जो है ना दो पेजेस देखने के लिए मिलता है जहाँ पे कुछ सेटिंग्स रहता है जिनका आपको स्पेशली ध्यान रखना होता है। जब भी हम Samsung के फ़ोन का सेटअप वीडियो शेयर किए हैं उनमें हम उन पेजेस के बारे में आपको बताएं। Samsung M34 का सेटअप वीडियो ऑलरेडी मेरे चैनल पे है, आप जाके जो है ना उन पेजेस पे किन सेटिंग्स को इनेबल रखना है, किन सेटिंग्स को डिसेबल रखना है, उस पेज को आपको किस तरीके से हैंडल करना है ताकि आपको बेटर एड फ्री एक्सपीरियंस मिले, वो हम शेयर किए हैं, वो आप जाके देख सकते हैं। इसका सेटअप वीडियो का जो लिंक है हम वीडियो डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं। अब जो सबसे पहला सेटिंग है वो है फेस अनलॉक से रिलेटेड। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा Samsung M34 मेरे फेस के थ्रू अनलॉक तो हो जा रहा है, बट अभी भी ये लॉक स्क्रीन पे ही है। हमको swipe करना पड़ेगा अपने फ़ोन में एंटर करने के लिए। तो अगर आप ऑटो फेस अनलॉक इनेबल करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको सेटिंग में आना होगा। सेटिंग में आपको सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी में जाना है, बायोमेट्रिक सेटिंग में जाना है, फेस रिकॉग्निशन में जाना है, जो भी आपका पिन पैटर्न पासवर्ड है वो एंटर करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको फेस रिकॉग्निशन का सेटिंग्स जो देखने के लिए मिलेगा उसमें stay on lock screen until swipe को आपको जस्ट डिसेबल कर देना है। अब आप देख सकते हैं कि अगर हम फेस के थ्रू अपने फोन को अनलॉक करते हैं तो यहाँ पे हमको swipe नहीं करना पड़ रहा है, ऑटोमेटिकली मेरे फोन जो है ना मेरे फेस के थ्रू अनलॉक होकर होम स्क्रीन पे आ जाता है, या फिर जो भी लास्ट स्क्रीन हम यूज कर रहे होंगे ना डायरेक्टली उसी स्क्रीन को हम एक्सेस कर पाएंगे। नेक्स्ट जब आप अपने Samsung फोन को सेटअप करते हैं उसके बाद कंट्रोल सेंटर को एक बार डाउन करने पे आपको ब्राइटनेस स्लाइडर नहीं देखने के लिए मिलता है। कंट्रोल सेंटर को कंप्लीट ओपन करना पड़ता है तब आपको यहाँ पे ब्राइटनेस स्लाइडर देखने के लिए मिलता है। तो अगर आप चाहते हैं कि आप कंट्रोल सेंटर को हाफ ओपन करें और आपको ब्राइटनेस स्लाइडर देखने के लिए मिल जाए तो उसके लिए आपको कंट्रोल सेंटर को पूरा ओपन करना है, थ्री डॉट्स पे जाना है, क्विक पैनल लेआउट में जाना है, यहाँ पे ब्राइटनेस कंट्रोल के ऊपर टैप करना है, शो ऑलवेज सेलेक्ट करना है, डन करना है। अब आप देखेंगे कि अगर हम कंट्रोल सेंटर को सिर्फ एक बार डाउन करते हैं तो यहाँ पे हमको ब्राइटनेस स्लाइडर जो है वो देखने के लिए मिल जाएगा। नेक्स्ट अगर आपके Samsung M34 या Samsung के फोन में swipe डाउन करने पे या swipe अप करने पे ऐप ड्रॉअर ही ओपन हो रहा है, जबकि आप चाहते हैं कि swipe डाउन करने से नोटिफिकेशन सेंटर या कंट्रोल पैनल ओपन हो, तो उसके लिए जो है ना आपको होम स्क्रीन पे लॉन्ग टैप करना है, सेटिंग्स में जाना है एंड यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलता है swipe down for notification panel, इसको आपको इनेबल करना है। अब अगर आप होम स्क्रीन पे swipe डाउन करते हैं तो इस तरीके से आप notification panel and control center open कर सकते हैं। swipe अप करके आप ऐप ड्रॉअर ओपन कर सकते हैं। नेक्स्ट अगर आप अपने Samsung M34, F34 या Samsung के किसी भी फोन में होम स्क्रीन पे डबल टैप करके screen off and screen off condition में डबल टैप करके स्क्रीन वेक करना चाहते हैं तो उसके लिए जो है ना आपको सेटिंग में जाना है, सेटिंग में एडवांस फीचर में जाना है एंड यहाँ पे आपको मोशन एंड gestures में जाना है एंड यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलता है double tap to turn on screen, इसको इनेबल करना है। Double tap to turn off screen, इसको भी इनेबल करना है। अब आप देखेंगे कि होम स्क्रीन पर डबल टैप करने से इस तरीके से स्क्रीन ऑफ हो जाता है एंड डबल टैप करके स्क्रीन वेक करके हम अपने फोन को फेस के थ्रू अनलॉक कर सकते हैं। सेटअप के बाद आपके Samsung M34, F34 या Samsung के किसी भी फोन में जो है ना पावर बटन को अगर आप डबल प्रेस करते हैं तो डायरेक्टली आप कैमरा ऐप को ओपन कर सकते हैं। इवन अगर आपके फोन का स्क्रीन लॉक कंडीशन में है, आप पावर बटन को डबल प्रेस करेंगे तो आपका कैमरा ऐप जो है वो ओपन हो जाएगा। बट अगर आप चाहते हैं कि इस साइड की को डबल प्रेस करके आप किसी और ऐप को ओपन करें तो उसके लिए भी आपको ऑप्शन मिलता है। उसके लिए आपको सेटिंग में जाना है, एडवांस फीचर में साइड की में जाना है एंड यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलता है क्विक लॉन्च कैमरा का बाय डिफॉल्ट। बट अगर आप चाहते हैं कि किसी और ऐप को आप इसी शॉर्टकट से यूज कर पाए तो जस्ट आपको ओपन ऐप को सेलेक्ट करना है। उसके बाद आपके फ़ोन में जो भी ऐप इंस्टॉल्ड है उसमें से किसी को भी आप सेलेक्ट कर लीजिए। जैसे यहाँ पे हम गूगल क्रोम सेलेक्ट कर लेते हैं एंड उसके बाद किसी भी स्क्रीन से अगर हम इस पावर बटन को डबल टैप करते हैं तो इस तरीके से गूगल क्रोम हम क्विकली ओपन कर सकते हैं। नेक्स्ट, जब आप अपने Samsung Galaxy M34 F34 को स्क्रीन ऑफ कंडीशन में चार्जर से कनेक्ट करते हैं ना, तो स्क्रीन ऑफ कंडीशन में भी जो है ना आपको इस तरीके से चार्जिंग इन्फॉर्मेशन शो करता है, जहाँ पे चार्जिंग परसेंटेज एंड जो एक्सपेक्टेड टाइम है फुल चार्ज का वो देखने के लिए मिलता है। अगर आपके फ़ोन पे ये शो नहीं कर रहा है, आप अपने फ़ोन को अनलॉक कर लीजिए। अनलॉक करने के बाद सेटिंग में आ जाइए, बैटरी एंड डिवाइस केयर में, एंड यहाँ पे बैटरी सेटिंग में आ जाइए। यहाँ पे आपको मोर बैटरी सेटिंग में जाना है एंड शो चार्जिंग इन्फॉर्मेशन को आपको इनेबल कर देना है। इससे स्क्रीन ऑफ कंडीशन में भी जो है ना इस तरीके से आपको चार्जिंग परसेंटेज जो है वो दिखता रहेगा। इसके अलावा मोर बैटरी सेटिंग में ही जो है ना यहाँ पे आपको अडेप्टिव बैटरी का ऑप्शन मिलता है। इस ऑप्शन को अगर आप इनेबल करते हैं तो जिस तरीके से आप अपने फोन को यूज करते हैं उस तरीके से बैटरी ऑप्टिमाइज होता है एंड आपको एक एक्सटेंडेड बैटरी लाइफ देखने के लिए मिलता है। इसके अलावा आपके फ़ोन के स्टेटस बार पे अगर बैटरी परसेंटेज शो नहीं कर रहा है तो यहाँ पे आपको शो बैटरी परसेंटेज का ऑप्शन मिलता है। इसको इनेबल करके आप स्टेटस बार पे बैटरी परसेंटेज शो कर सकते हैं। इसके अलावा Samsung M34 या F34 में आपको 25 वाट के सुपर फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिलता है। अगर आप अपने फ़ोन को ओवरनाइट चार्ज करते हैं तो हम रेकमेंड करेंगे कि यहाँ से आप फास्ट चार्जिंग को डिसेबल करके इसको रात भर चार्ज में लगाएंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। इसके अलावा यहाँ पे आपको एक प्रोटेक्ट बैटरी का भी ऑप्शन मिलता है। जैसा कि आपको पता होगा कि अगर आप अपने फ़ोन के बैटरी को बिल्कुल 0% तक ड्रेन करते हैं या बिल्कुल 100% तक चार्ज करते हैं तो वो बैटरी के लाइफ साइकिल पे जो है ना नेगेटिव इंपैक्ट करता है। तो इसीलिए यहाँ पे प्रोटेक्ट बैटरी का एक सेटिंग दिया गया है। अगर आप इसको इनेबल करते हैं तो आपका बैटरी जो है वो मैक्सिमम 85% तक ही चार्ज होगा। जैसे ही आप देख सकते हैं कि सेटिंग को हम इनेबल किए हैं, यहाँ पे चार्जिंग जो है वो स्टॉप हो गया। जैसे ही इसको हम डिसेबल करते हैं ना वैसे ही चार्जिंग जो है वो स्टार्ट हो जाता है, because already मेरा फोन जो है वो 97% पे है। तो अगर इस सेटिंग को इनेबल करेंगे तो आपका फोन जो है मैक्सिमम सिर्फ 85% तक ही चार्ज होगा। नेक्स्ट यहाँ पे आप देख सकते हैं अगर हम अपने Samsung M34 में ऑटो रोटेशन इनेबल किए हैं तो किसी ऐप को अगर हम ओपन करते हैं, अपने फोन को अगर हम रोटेट करते हैं तो वो ऐप जो है वो लैंडस्केप मोड में रोटेट हो जाता है। अगर हम गैलरी को ओपन करें एंड इस तरीके से रोटेट करना चाहें तो रोटेट हम कर सकते हैं, बट यहाँ पे जो होम स्क्रीन है वो रोटेट नहीं होता है, जो ऐप ड्रॉअर है वो रोटेट नहीं होता है। तो अगर आप अपने फ़ोन को फुल लैंडस्केप मोड में यूज़ करना चाहते हैं तो होम स्क्रीन पे लॉन्ग टैप कीजिएगा, सेटिंग में जाइएगा, यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलता है रोटेट टू लैंडस्केप मोड, इसको इनेबल कर दीजिएगा। अब आप देख सकते हैं कि अगर आप अपने फ़ोन को इस तरीके से रोटेट करेंगे तो होम स्क्रीन भी लैंडस्केप मोड में रोटेट हो चुका है। एंड यहाँ पे अगर हम ऐप ड्रॉअर में जाके अगर इस तरीके से रोटेट करें तो ऐप स्क्रीन जो है या ऐप ड्रॉअर जो है वो भी लैंडस्केप मोड में इस तरीके से रोटेट हो जाएगा। नेक्स्ट आपको Samsung Galaxy M34 या F34 में जो है ना डॉल्बी एटमॉस फॉर ईयरफोन्स मिल जाता है। मतलब कि अगर आप एक्सटर्नल ईयरफोन या हेडफोन्स यूज करें तो वहाँ पे आप डॉल्बी एटमॉस जो है वो इनेबल कर सकते हैं। उसके लिए आपको सेटिंग में जाना है, साउंड एंड वाइब्रेशन सेटिंग में आपको नीचे आना है साउंड क्वालिटी एंड इफेक्ट्स में। यहाँ पे आप देखेंगे कि Dolby Atmos and Dolby Atmos for gaming का ऑप्शन है, बट ये फिलहाल यूज़ आप नहीं कर सकते हैं। अगर आप अपने Samsung M34 या F34 से कोई भी एक्सटर्नल ईयरफोन या हेडफोन कनेक्ट करते हैं, उसके बाद आपको Dolby Atmos and Dolby Atmos for gaming का ऑप्शन इनेबल्ड देखने के लिए मिलेगा। यहाँ से आप Dolby Atmos for gaming enable कर सकते हैं एंड डॉल्बी एटमॉस को इनेबल कर सकते हैं। इसमें आपको अलग अलग मोड्स भी मिल जाता है, जैसे मूवी के लिए, म्यूजिक के लिए एंड वॉइस के लिए अलग अलग मोड्स दिया गया है। तो अगर आप अपने Samsung M34 के साथ कोई भी एक्सटर्नल ईयरफोन यूज करें तो डॉल्बी एटमॉस इनेबल करके जो है ना साउंड क्वालिटी का जो इफेक्ट है उसको थोड़ा इंप्रूव कर सकते हैं। नेक्स्ट जब आपने Samsung M34 को फर्स्ट टाइम सेटअप करते हैं तो यहाँ पे आपको बटन वाला नेविगेशन सिस्टम देखने के लिए मिलेगा। तो अगर आप मॉडर्न नेविगेशन जेस्चर यूज करना चाहते हैं तो सेटिंग में, डिस्प्ले सेटिंग में यहाँ पे आपको नेविगेशन बार सेटिंग में आना है, swipe जेस्चर सेलेक्ट करना है एंड उसके बाद आपका ये नेविगेशन बटन्स डिसेबल हो जाएगा। एक जेस्चर हिंट बार देखने के लिए मिलेगा। इसके ऊपर अगर आप swipe अप करते हैं तो आप होम स्क्रीन पे आ सकते हैं। swipe अप एंड होल्ड करके रीसेंट ऐप्स देख सकते हैं एंड लेफ्ट से या राइट से swipe करके जो है ना बैक बटन यूज कर सकते हैं या बैक जेस्चर यूज कर सकते हैं। अगर आपको गूगल असिस्टेंट या वॉइस असिस्टेंट यूज करना है तो डायगनली आपको कॉर्नर से इस तरीके से swipe करना है एंड आप वॉइस असिस्टेंट इनेबल कर पाएंगे। नेक्स्ट, आप अपने Samsung फोन में जब भी कोई न्यू एप्लीकेशन प्ले स्टोर से इंस्टॉल करते हैं तो वो ऐप ड्रॉअर में तो ऐड होता ही है, साथ के साथ अगर वो आपके होम स्क्रीन पे भी ऐड हो जा रहा है तो उसके लिए आपको होम स्क्रीन पे लॉन्ग टैप करना है, सेटिंग में जाना है एंड यहाँ पे आपको add new apps to home screen का जो ऑप्शन मिलता है इसको डिसेबल कर देना है। अगर ये ऑप्शन इनेबल रहेगा तो जब भी कोई नया एप्लीकेशन आप प्ले स्टोर से डाउनलोड एंड इंस्टॉल करेंगे तो वो ऐप ड्रॉअर में as well as home screen पे भी ऐड हो जाएगा। इस ऑप्शन को आप डिसेबल कर देंगे तो न्यू एप्लीकेशन इंस्टॉल करने पे वो सिर्फ ऐप ड्रॉअर में ही ऐड होगा। Samsung M34 के साथ आपको बाय डिफॉल्ट गूगल डिस्कवर वाला पेज जो है वो इनेबल्ड देखने के लिए मिलता है। तो अगर आपको गूगल डिस्कवर यूज नहीं करना है तो आप होम स्क्रीन पे लॉन्ग टैप करके यहाँ से आप इसको डिसेबल कर सकते हैं, या फिर आप होम स्क्रीन पे लॉन्ग टैप करके होम स्क्रीन सेटिंग में यहाँ से भी जो है ना गूगल डिस्कवर को आप इनेबल या डिसेबल कर सकते हैं। Next, Samsung Galaxy M34 as well as F34 जो है ना दोनों में आपको एमोलेड डिस्प्ले देखने के लिए मिलता है। तो आप always on display का फीचर यूज कर सकते हैं। उसके लिए आपको सेटिंग में जाना होगा, लॉक स्क्रीन सेटिंग में, एंड यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलता है always on display का। यहाँ से आप always on display को इनेबल कर सकते हैं। चार तरीके का आपको always on display देखने के लिए मिलता है। अगर आप टैप टू शो इनेबल करके रखते हैं तो लॉक स्क्रीन में या स्क्रीन ऑफ कंडीशन में जब आप टैप करेंगे तो इस तरीके से always on display शो करेगा। अगर आप शो ऑलवेज सेलेक्ट करते हैं तो स्क्रीन ऑफ कंडीशन में ऑलवेज जो है ना इस तरीके का always on display शो करेगा। अगर आप शो एज शेड्यूल सेलेक्ट करते हैं तो जो भी आपका शेड्यूल टाइम होगा उस दौरान आपको always on display देखने के लिए मिलेगा। And show for new notification के ऑप्शन सेलेक्ट करने पे जब भी कोई नया नोटिफिकेशन आएगा तब always on display शो करेगा। इसी तरीके से यहाँ पे आपको क्लॉक स्टाइल का ऑप्शन मिलता है, तो अलग-अलग तरीके का क्लॉक स्टाइल जो है वो आप AOD के लिए यूज कर सकते हैं, जहाँ पे आपको अलग-अलग कलर्स का भी ऑप्शन मिलता है, तो यहाँ से आप कलर्स जो है ना वो भी अलग-अलग सेट कर सकते हैं।
इसके अलावा इमेज क्लॉक में अगर आप जाते हैं तो यहाँ पे आपको स्टिकर्स का ऑप्शन मिलता है, जिसमें आप कुछ इस तरीके का जिफ स्टिकर्स जो है वो यूज़ कर सकते हैं जो आपके always on display पे शो करेगा। इसके अलावा यहाँ पे आपको इस तरीके का इमोजी वाला स्टिकर देखने के लिए मिल जाता है। कुछ और स्टिकर्स भी आप ऐड कर सकते हैं, जैसे कि ए आर इमोजी वाला जो स्टिकर है वो आपको क्रिएट करना पड़ेगा। फिर बिटमोजी अगर आप डाउनलोड करते हैं तो उसके थ्रू भी जो है ना कुछ और आप इमोजी क्रिएट करके उसको always on display पे यूज़ कर सकते हैं। फिलहाल हम ये जो इमोजी है वो सेट कर दिए हैं एंड यहाँ पे अगर हम डन कर देते हैं एंड उसके बाद अगर हम लॉक स्क्रीन पे या स्क्रीन ऑफ करते हैं तो इस तरीके का आप देख सकते हैं कि यहाँ पे always on display जो है वो शो कर रहा है। तो यहाँ पे आप अलग अलग तरीके का स्टिकर यूज करके जो है ना AOD पे कुछ इस तरीके का एनिमेशंस जो है वो ऐड कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे आपको म्यूजिक इन्फॉर्मेशन ऐड करने का भी ऑप्शन मिलता है, तो जो भी म्यूजिक आप प्ले कर रहे होंगे उसका जो डिटेल्स है वो भी आपके AOD पे शो करेगा अगर आप इस ऑप्शन को इनेबल करते हैं। फिर जो AOD का ओरिएंटेशन है उसको आप पोर्ट्रेट या लैंडस्केप में सेट कर सकते हैं एंड AOD के लिए जो ऑटो ब्राइटनेस है वो आप यहाँ से इनेबल कर सकते हैं। Next Samsung M34, F34 या Samsung के किसी भी फोन को जब आप फर्स्ट टाइम सेटअप करते हैं ना तो Samsung वॉलेट का इस तरीके का शॉर्टकट होम स्क्रीन पे क्रिएट हो जाता है। अगर आप अपने फोन में जेस्चर नेविगेशन यूज करें तो इस शॉर्टकट के कारण आपको जो है ना अपने फोन को यूज करने में परेशानी हो सकता है। इस शॉर्टकट को परमानेंटली कैसे डिसेबल करना है इसके लिए एक डिटेल्ड वीडियो ऑलरेडी मेरे चैनल पे है। क्विकली हम आपको बता देते हैं कैसे डिसेबल करना है। इसके लिए आपको Samsung वॉलेट एप्लीकेशन ओपन करना है, इसको सेटअप करना होगा। कैसे सेटअप करना है वो सब आप जो है ना डिटेल्ड वीडियो में देख लीजिएगा। सेटअप करने के बाद आपको सेटिंग में आना होगा एंड यहाँ पे आपको क्विक एक्सेस में जाना होगा, access location and default card पे जाना होगा। होम स्क्रीन को जस्ट यहाँ से आपको डिसेबल कर देना है एंड आप देख सकते हैं कि अब यहाँ पे कोई भी Samsung वॉलेट का शॉर्टकट जो है वो होम स्क्रीन पे देखने के लिए नहीं मिल रहा है। नेक्स्ट, बाकी Samsung फोन की तरह Samsung M34, F34 में भी आपको edge panel का फीचर देखने के लिए मिलता है। बाय डिफॉल्ट यहाँ पे edge panel में सिर्फ ऐप वाला पैनल ही इनेबल्ड है, तो और पैनल्स को इनेबल करने के लिए एंड edge panel के इस हैंडल के शेप, साइज, कलर्स को कस्टमाइज करने के लिए आपको जो है ना सेटिंग में आना होगा, डिस्प्ले सेटिंग में, एंड यहाँ पे आपको edge panel को इनेबल डिसेबल करने का ऑप्शन मिलता है। edge panel के ऊपर अगर आप टैप करते हैं तो यहाँ पे आपको पैनल का ऑप्शन मिलता है। इसके ऊपर टैप करके जो है ना आप अलग अलग पैनल्स जो है वो इनेबल कर सकते हैं, जो भी आपको यूजफुल लगे या जिनको भी आप यूज़ करना चाहते हैं। अगर आप कुछ और edge panel बाय करना चाहते हैं या कुछ फ्री edge पैनल्स यूज़ करना चाहते हैं तो गैलेक्सी स्टोर पे टैप करके आप वहाँ से डाउनलोड करके इस लिस्ट में ऐड कर सकते हैं। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कुछ और edge panel जो है वो हम यहाँ पे सेलेक्ट कर लिए हैं, बैक आ जाते हैं। इसके बाद यहाँ पे आपको हैंडल का ऑप्शन मिलता है, इसके ऊपर टैप करके ये जो edge panel का हैंडल है इसका कलर आप चेंज कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे आपको लॉक हैंडल पोजीशन का ऑप्शन मिलता है, इससे आप इसके पोजीशन को लॉक कर सकते हैं। इसके पोजीशन को राइट या लेफ्ट में आप शिफ्ट कर सकते हैं, यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाता है। अगर हम इसके पोजीशन को अनलॉक कर देते हैं तो फिर बाद में जो है ना इसके पोजीशन को हम किसी भी जगह पे शिफ्ट कर सकते हैं। साथ ही इस हैंडल का जो ट्रांसपेरेंसी है इसको आप इंक्रीज या डिक्रीज कर सकते हैं। जितना ट्रांसपेरेंसी लो रहेगा उतना ज़्यादा ये विजिबल रहेगा, जितना हाई रहेगा उतना कम विजिबल रहेगा। फिर इसका जो साइज़ है उसको आप छोटा बड़ा कर सकते हैं यहाँ से। इसका जो विड्थ है उसको आप थिन रख सकते हैं, मीडियम पे कर सकते हैं या फिर थिक कर सकते हैं। इसके अलावा जब भी आप edge panel के हैंडल को टच करेंगे तो यहाँ पे वाइब्रेट करने का ऑप्शन मिलता है, इसको आप यहाँ से इनेबल कर सकते हैं। तो ये सब कुछ कस्टमाइजेशन का ऑप्शन मिलता है। अब यहाँ पे अगर हम edge panel ओपन करते हैं तो swipe करके हम अलग अलग पैनल्स को जो है वो यूज कर सकते हैं। इसके अलावा edge panel के इस हैंडल के पोजीशन को अगर आप चेंज करना चाहते हैं तो जस्ट इसको आपको टैप एंड होल्ड करके रखना है एंड उसके बाद जो है ना आप इसके पोजीशन को चेंज कर सकते हैं, लेफ्ट में या फिर राइट में शिफ्ट कर सकते हैं। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि लेफ्ट में आ गया, तो इस तरीके से अलग अलग पैनल्स को हम लेफ्ट साइड से यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट Samsung M34 या F34 में 6.5 इंच का डिस्प्ले, जो कि अभी के टाइम में बहुत बड़े साइज का डिस्प्ले नहीं है, बट फिर भी अगर आपको वन हैंडेड मोड का यूज करना है, अपने फोन को वन हैंडेड ईजिली यूज करना है, तो उसके लिए जो है आपको सेटिंग में आना होगा, एडवांस फीचर में वन हैंडेड मोड इनेबल करना होगा। अगर आप नेविगेशन जेस्चर यूज कर रहे हैं तो बॉटम सेंटर में इस तरीके से swipe डाउन करके आप जो है ना वन हैंडेड मोड इनेबल कर सकते हैं। यहाँ पे एरो के ऊपर टैप करके आप इसको लेफ्ट या राइट में शिफ्ट कर सकते हैं। इसके अलावा कॉर्नर से इस तरीके से ड्रैग करके जो है ना आप वन हैंडेड मोड के साइज को इंक्रीज या डिक्रीज भी कर सकते हैं एंड साइड में यहाँ पे टैप करके आप नॉर्मल मोड में भी जा सकते हैं। अगर आप बटन नेविगेशन सिस्टम यूज कर रहे हैं ना तो फिर आपको होम बटन पे डबल टैप करके वन हैंडेड मोड इनेबल करना पड़ेगा। नेक्स्ट आपको Samsung Galaxy M34 या F34 में सेटिंग में एडवांस फीचर में लैब सेटिंग्स में जो है ना कुछ multitasking से रिलेटेड features देखने के लिए मिल जाता है। जैसे कि सबसे पहला है multi window for all apps. आपके फ़ोन में जितना भी एप्लीकेशन इंस्टॉल्ड है उसमें से सभी एप्लीकेशन जो है ना वो popup view and split screen का फीचर सपोर्ट नहीं करता है। तो अगर आप इस multi window for all apps को इनेबल कर देते हैं तो जो भी एप्लीकेशन pop up view या split screen को सपोर्ट नहीं करता है, अब आप उन ऐप्स को भी popup view and split screen में ओपन कर पाएंगे। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि नेटफ्लिक्स ऐप के अगर हम आइकन के ऊपर टैप करते हैं ना तो यहाँ पे popup view and split screen का ऑप्शन शो नहीं कर रहा है, जबकि अगर हम यहाँ पे ब्राउजर के आइकन के ऊपर टैप करते हैं तो यहाँ पे split screen and popup view का ऑप्शन शो कर रहा है। बट अगर हम सेटिंग में जाते हैं, multi window for all apps को इनेबल कर देते हैं एंड अब अगर हम यहाँ पे नेटफ्लिक्स के आइकन के ऊपर टैप करते हैं तो आप देख सकते हैं कि अब हम इसको split screen में as well as popup view में ओपन कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे अगर हम किसी भी ऐप को split screen में ओपन करते हैं तो आप देखेंगे कि ऊपर में यहाँ पे स्टेटस बार शो कर रहा है एंड नीचे में हम जेस्चर नेविगेशन यूज कर रहे हैं तो यहाँ पे जेस्चर हिंट का जो बार है वो शो कर रहा है। अगर आप बटन नेविगेशन यूज करेंगे तो नीचे में बटन शो करेगा। बट अगर आप चाहते हैं कि split screen में आप फुल स्क्रीन में यूज कर पाएं, मतलब कि ऊपर वाले ऐप्स में यहाँ पे स्टेटस बार शो ना करे, नीचे में यहाँ पे नेविगेशन का जो भी सिस्टम है वो शो ना करे, तो उसके लिए जो है ना अगेन आपको यहाँ पे लैब वाले सेटिंग में आना है एंड यहाँ पे full screen and split screen view को इनेबल कर देना है। अब अगर हम split screen पे जाते हैं तो आप देखेंगे कि स्टेटस बार जो है वो गायब हो चुका है, नीचे से जो जेस्चर हिंट बार था वो गायब हो गया है। अगर आप बटन नेविगेशन यूज करेंगे तो बटन वाला जो नेविगेशन सिस्टम है वो भी यहाँ पे शो नहीं करेगा। नेक्स्ट यहाँ पे लैब सेटिंग में ही ऑप्शन मिलता है swipe for popup view. अगर आप इस ऑप्शन को इनेबल करते हैं, किसी भी ऐप को आप यूज कर रहे हैं, पॉपअप व्यू में उसको कन्वर्ट करना चाहते हैं, तो जस्ट इस टॉप कॉर्नर से आप इस तरीके से swipe करके जो है ना उस ऐप को पॉपअप व्यू में कन्वर्ट कर सकते हैं एंड वापस इस लाइन के ऊपर टैप करके मैक्सिमाइज कर देते हैं तो फुल स्क्रीन में यूज कर पाएंगे। इसी तरीके से यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलता है swipe फॉर split screen. तो अगर आप इस ऑप्शन को इनेबल करते हैं, अगेन किसी भी एप्लीकेशन को आप यूज कर रहे हैं, टू फिंगर से अगर आप इस तरीके से swipe अप करते हैं तो आप किसी भी ऐप्स को जो है ना इस तरीके से split screen में यूज कर सकते हैं। अब क्योंकि ये Samsung का फोन है तो आपको Samsung का डायलर ऐप मिलता है एंड Samsung के डायलर ऐप में आप जो है ना ऑटो कॉल रिकॉर्डिंग भी कर सकते हैं एंड जो कॉल रिकॉर्डिंग करेंगे उससे रिसीवर एंड पे जो है ना कोई भी अनाउंसमेंट सुनाई नहीं देगा। और उसको इनेबल करने के लिए आपको डायलर ओपन कर लेना है, थ्री डॉट्स पे टैप करना है, सेटिंग में जाना है, यहाँ पे रिकॉर्ड कॉल्स में जाना है एंड यहाँ पे आपको ऑटो रिकॉर्ड कॉल्स का ऑप्शन मिलता है। यहाँ से आप इसको इनेबल करेंगे एंड उसके बाद ऑटोमेटिकली सारा कॉल्स जो है वो रिकॉर्ड हो जाएगा। जो भी रिकॉर्डेड कॉल्स होगा, अगर आप कॉल रिकॉर्डिंग सुनना चाहते हैं तो रिकॉर्डेड कॉल्स पे टैप करके जो है ना कॉल रिकॉर्डिंग्स आप देख सकते हैं। ऑटो रिकॉर्ड्स कॉल के ऊपर अगर आप टैप करेंगे तो यहाँ पे ऑल कॉल्स का ऑप्शन मिलता है जिसमें सारा कॉल्स जो है वो रिकॉर्ड होगा। कॉल्स विथ अनसेव्ड नंबर, मतलब कि जो भी वैसा नंबर से फोन आता है जो आपके कॉन्टैक्ट लिस्ट में सेव नहीं है तो सिर्फ वही कॉल्स रिकॉर्ड होगा। या कॉल विथ स्पेसिफिक नंबर पे टैप करके आप कोई भी स्पेसिफिक नंबर जो है ना वो यहाँ पे ऐड कर सकते हैं जिस नंबर से कॉल आने पे ऑटोमेटिकली कॉल रिकॉर्डिंग हो। तो जो भी ऑप्शन आपको यूज करना हो वो आप यहाँ से यूज कर सकते हैं। Next Samsung M34 F34 में नोटिफिकेशन हिस्ट्री का फीचर मिलता है, मतलब कि अगर आप नोटिफिकेशन सेंटर ओपन करते हैं, क्लियर के ऊपर टैप करते हैं, सारा नोटिफिकेशन क्लियर हो जाता है। बाद में क्लियर किए हुए नोटिफिकेशन को अगर आपको देखना है तो आप नहीं देख सकते, और अगर आप देखना चाहते हैं तो उसके लिए जो है ना आपको पहले सेटिंग में जाना होगा, नोटिफिकेशन सेटिंग में, एडवांस सेटिंग में, एंड यहाँ से आपको नोटिफिकेशन हिस्ट्री को इनेबल करना पड़ेगा। इसके बाद अगर हम नोटिफिकेशन पैनल ओपन करते हैं, यहाँ से क्लियर कर देते हैं हम सारे नोटिफिकेशंस को, एंड यहाँ से बैक आके हम नोटिफिकेशन हिस्ट्री में जाते हैं तो आप देख सकते हैं कि जो भी नोटिफिकेशन था वो यहाँ पे हम क्लियरली देख सकते हैं। एंड लास्ट यहाँ पे अगर हम कैमरा ऐप में जाते हैं तो यहाँ पे आपको एक फन मोड मिल जाता है जहाँ पे आपको अलग-अलग फिल्टर्स देखने के लिए मिल जाता है। इस तरीके का फिल्टर अप्लाई करके आप फोटोज क्लिक कर सकते हैं। इसके अलावा जो है ना यहाँ पे आपको मोर में एक प्रो वीडियो मोड देखने के लिए मिलता है, तो आप मैनुअली जो है ना focus, exposure, shutter speed, ISO को मैनेज करके भी प्रो मोड में वीडियोस कैप्चर कर सकते हैं। फ्रेंड्स यही सब कुछ first 20 plus important settings and features था M34 and F34 के रिगार्डिंग, जो कि हमको लगा कि एक फर्स्ट टाइम यूजर के लिए यूजफुल रहेगा। बाकी इस फोन के रिगार्डिंग कोई भी आपका डाउट हो, क्वेरी हो, आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, बिल्कुल फ्री है। Samsung M34 के लिए एक प्लेलिस्ट है जिसमें आपको इससे रिलेटेड काफी सारा वीडियोस देखने के लिए मिल जाएगा, उसका लिंक आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा। बाकी मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, जय हिंद।